वर्ल्ड कप का अगला मुकाबला जो यहाँ होने वाला है इंग्लैंड वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच में, और यार ये एक तरफा मुकाबला होगा, इंग्लैंड इस मैच को आराम से जीत सकता है। तो यहाँ पर हम जो ग्रैंड लीग की टीम बनाएंगे उसका कॉम्बिनेशन तीन सबसे बेहतरीन बनने वाले हैं, आठ तीन का, इसके अलावा नौ दो का और दस एक का। ये कॉम्बिनेशन बना के चलना, कैसे बनाओगे आगे सब कुछ बताऊंगा। पर एक चीज ये रखना, याद रखना कि तीन टीमें तो हमारी ये हो जाएगी, लेकिन जो चौथी टीम होगी उसके अंदर अपन स्कॉटलैंड पे भी थोड़ा सा वेटेज देंगे, क्योंकि यही बात है ना, ये थोड़ा सा समझना कि ये टीम को ऐसा हत्या डाल के नहीं बैठी हुई है और ये भी नहीं कि हारने के लिए आई हुई है, डेफिनेटली अपना बेस्ट देंगे और अगर थोड़ा सा भी इनके फेवर में चीजें हो गई तो ये भी यहाँ पर जीत सकती है, ठीक है। हमने पहले भी यहाँ पर मैच में देख रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि तीन कॉम्बिनेशन जो आप टीमों के बनाओगे वो इंग्लैंड के हिसाब से बनाओगे और एक कॉम्बिनेशन जो बनाओगे वो स्कॉटलैंड के हिसाब से बनाओगे, ताकि ग्रैंड लीग के अंदर आप grand league sorry grand league के अंदर आप अच्छी रैंक यहाँ पर ला पाओ, ठीक है। अब यहाँ पर अपन बात करते हैं कि जो मैच है किसके लिए अच्छा है, थोड़ा ये ध्यान से समझना। सीधी सी बात है, स्मॉल लीग वाले इसको पूरा स्किप करो, स्मॉल लीग आप नहीं खेलोगे, इसके अंदर आप सिर्फ खेलोगे मेगा कॉन्टेस्ट ग्रैंड लीग की टीम, ठीक है। क्योंकि यार रैंक वन लाके अच्छा पैसा हम जीतना चाहते हैं तो उस पर ही फोकस करें, बाकी टाइम पास करके कोई मतलब नहीं है। तो सबसे पहला सवाल ये आता है कि यूनिक प्लेयर कौन कौन से होंगे। तो यूनिक प्लेयर के हिसाब से देखो, इंग्लैंड के यूनिक प्लेयर तो आप सभी को पता होगा, इंग्लैंड की टीम बहुत अच्छी है, ठीक है। बटलर वगैरह सारे बहुत बढ़िया भी फॉर्म में चल रहे हैं और अपने सीजन आईपीएल में भी देखा था बहुत अच्छे चल रहे थे, तो वो तो हमें लेना ही है, ठीक है, उसमें तो कोई डाउट है नहीं। लेकिन सबसे मेन बात यह कि स्कॉटलैंड के कौन से वो प्लेयर हो सकते हैं जिनको अपन वेटेज दे सकते हैं, तो अपन उनकी बात करेंगे, ठीक है। तो एक तो यहाँ पर मुनसे सबसे बेहतरीन ऑप्शन है, ठीक है, जॉर्ज मुंजे को यहाँ पर आप अपनी टीम के अंदर वेटेज दोगे। इसके अलावा आप रिची बेरिंगटन को बेरिंगटन को यहाँ पर आप वेटेज दोगे, ये भी काफी अच्छा है ऑप्शन है आपके लिए, ठीक है। इन दोनों के साथ में आप जाना, दोनों के दोनों काफी अच्छे फ्लो के अंदर है और डेफिनेटली अच्छा यहाँ पर आपको स्कोर करके भी दे सकते हैं, मतलब तीस पैंतीस रन आराम से ही बना सकते हैं, इनका एवरेज यही होगा। तो मेरे हिसाब से आराम से ड्रीम टीम के अंदर आ सकते हो, तो डेफिनेटली इनके ऊपर अपने को वेटेज देना चाहिए, ठीक है। Will Jacks भी यहाँ पर एक काफी अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, Will Jacks को यहाँ पर अंडर एस्टिमेट मत करना, इसके भी यहाँ पर पारी आई को डेफिनेटली ये भी अच्छे खासे रन यहाँ बना सकता है। अभी कैप्टन वाइस कैप्टन के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, मैं अभी आपसे आपको एक अच्छे ऑप्शन बता रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर एक वॉर्ड को भी अपनी टीम के अंदर वेटेज दोगे, डेफिनेटली बॉलर्स के सेक्शन से स्कॉटलैंड टीम से आप इन तीनों के साथ में तो डेफिनेटली जाओगे, तो ये हमारे हो जाएंगे यूनिक प्लेयर। अब उन प्लेयर्स की बात करते हैं जिनको आप अपनी टीम में शामिल नहीं करोगे, ठीक है। अगर उनको आपने शामिल कर दिया तो यहाँ पर आपको एक तरफा लॉस होगा। तो वो कौन कौन से प्लेयर होंगे, तो यहाँ पर इंग्लैंड के वो चार प्लेयर और स्कॉटलैंड के ऐसे तीन प्लेयर है, ठीक है। तो टोटल यहाँ पर अपने पास सात प्लेयर है। अब जैसे बैट्समैन में से अपने पास दो ऑप्शन है, एक बार के लिए थोड़ा समझना, अगर आप नोटिस करोगे ना तो इंग्लैंड के यहाँ पर मैंने चार प्लेयर को ले रखा है। अब ये चारों जो प्लेयर है ये बहुत बड़े नाम है, मतलब कोई छोटे मोटे नाम नहीं है। जैसे कि यहाँ पर देखो बेरेस्टो है, ठीक है। अब ये कोई छोटा नाम नहीं है, बहुत बड़ा नाम है, आप सभी जानते हो कि अगर ये जम जाता है तो बहुत बढ़िया खेलता है। लेकिन इन चारों को यहाँ पर मैं क्यों इस मतलब इस सेक्शन के अंदर डाला हुआ लॉस मेकिंग में, क्योंकि इन्हें मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर मिला भी सही तो बहुत कम मिलेगा, क्योंकि ये कोई ओडीआई का वर्ल्ड कप नहीं, ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है, ठीक है। तो सबके पास चांस बहुत कम होगा, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इन चारों के साथ में मत जाना, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर देखो ब्रुक है, ब्रुक है, इसके अलावा देखो मोइन अली है, लाइम लिविंगस्टोन है, ठीक है। तो ये सारे आपके पास यहाँ पर अच्छे खासे ऑप्शन है, ठीक है। जैसे लियाम लिविंगस्टोन भी है, अब जैसे ये प्लेयर भी काफी बड़ा है, जम जाता है, बहुत अच्छा कर सकता है, लेकिन वो ये कि इतना चांस इनको मिलेगा नहीं, तो इन प्लेयर पे हम इतना कुछ खास वेटेज नहीं देने होंगे, ठीक है। और बॉलर्स में से आप नोटिस करना है कि यहाँ पर मैं स्कॉटलैंड के बॉलर्स को थोड़ा सा अवॉइड करना चाहूंगा, क्योंकि मैं पर्सनली यहाँ पर इंग्लैंड के बॉलर्स को वेटेज ज्यादा दूंगा। अगर मैं स्कॉटलैंड के बॉलर्स को नहीं लूंगा तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि जो ओपनर के बैट्समैन इंग्लैंड के वो काफी अच्छा करेंगे, और यहां पर फिर उसके उल्टा भी होगा। उल्टा किस तरीके से होगा कि यहां पर आप मानो कि अगर मैं फिर इंग्लैंड के बॉलर्स को ले रहा हूं तो इसका क्या मतलब है कि स्कॉटलैंड के फिर यहां पर मैं बैट्समैन को सिलेक्ट नहीं करूंगा, ठीक है। तो यहां पर मैं बस आपको सिंपल वापस समझाना चाह रहा हूं, देखो ध्यान से फिर से सुनना कि यहां पर अगर आप नोटिस करोगे तो मैं स्कॉटलैंड के बॉलर्स को नहीं ले रहा हूं, क्यों? क्योंकि इंग्लैंड के बैट्समैन बहुत अच्छा करेंगे, ठीक है, एकदम क्लियर। अब इसका उल्टा भी ध्यान में रखना कि मैं इंग्लैंड के बॉलर्स को लूंगा, क्यों? स्कॉटलैंड के जो ओपनर के बैट्समैन है वो जल्दी आउट हो जाएंगे, तो अपने को इस तरीके से सोचना पड़ेगा, ठीक है, थोड़ा सा लॉजिक लगाना। लेकिन यहाँ पर एक प्लेयर ऐसा है स्कॉटलैंड से जिसको यहाँ पर आप वेटेज दोगे, जिसका सिर्फ सिलेक्शन रेशियो पांच परसेंट का है, जो कि हमारे लिए एज ए ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, वो ध्यान से देखना, जो कि गेम चेंजर प्लेयर रहने वाले हैं। तो ऐसे अपने पास टोटल आज आठ प्लेयर है, ठीक है, जो गेम चेंजर प्लेयर यहाँ पर रहेंगे। एक बार क्लिक थोड़ा सा हो जाए, ठीक है, हाँ, आठ प्लेयर हमारे पास है। कौन कौन है ध्यान से समझो, इंग्लैंड के सात है और स्कॉटलैंड के एक है। गेम चेंजर में इंग्लैंड को ज्यादा क्यों वेटेज दे रखा है, क्योंकि देखो इंग्लैंड की टीम इस मैच को एक तरफा जीत सकती है, बहुत पावरफुल टीम है, सीधी सी बात है, एक तरफा मैच ही जीतेंगे। इसलिए मैं आपको बताया था ग्रैंड लीग के अंदर जो कॉम्बिनेशन बनाओगे दस एक का, नौ दो का और आठ तीन का, ठीक है, और एक के अंदर आप स्कॉटलैंड को थोड़ा सा ज्यादा वेटेज दोगे, ठीक है। अब ये लॉजिक कैसे काम करेगा ये समझना कि दस यहां पर इंग्लैंड के प्लेयर होंगे, क्योंकि ग्यारह प्लेयर की अपने को टीम जो बनानी है उसमें से दस इंग्लैंड के प्लेयर है, एक स्कॉटलैंड का है, नौ इंग्लैंड के, दो स्कॉटलैंड के और आठ इंग्लैंड के और तीन स्कॉटलैंड के, ठीक है। और स्कॉटलैंड का कभी हावी हो भी जाए तो यहां पर अपना जो ये टीमों का कॉम्बिनेशन होगा ये पचहत्तर परसेंट हो जाएगा और पच्चीस परसेंट यहां पर अपन वेटेज देंगे स्कॉटलैंड को, ठीक है। तो बस थोड़ा सा लॉजिक के हिसाब से चलना कि अगर उल्टा कोई सिनेरियो हो जाए तो ये टीम अपने को जीता देगी, क्योंकि लगभग सारे लोग जो है वो यहां पर इंग्लैंड को ही फेवर करने वाले हैं, पर अपन एक टीम के अंदर स्कॉटलैंड को थोड़ा सा वेटेज दे देंगे। तो यहाँ पर गेम चेंजर प्लेयर कौन कौन से हो सकते हैं वो थोड़ा सा देख लो, जैसे कि जोस बटलर, जोस बटलर भी बहुत अच्छा फॉर्म के अंदर चल रहा है। इसके अलावा टाटा आईपीएल में भी आपने देखा था बहुत अच्छा इसने परफॉर्मेंस दी है, तो डेफिनेटली ये प्लेयर तो इग्नोर करने लायक है ही नहीं। और मैं कह रहा हूं कि कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी एक अच्छा खासा ये ऑप्शन है, ठीक है। फिलिप सॉल्ट भी काफी अच्छा ऑप्शन है, इसको भी अपने को टीम में वेटेज देना है, इसकी परफॉर्मेंस भी रिसेंट बहुत अच्छी चल रही है, तो ये दोनों के दोनों ऐसे फिक्स प्लेयर भी अपनी टीम के अंदर आप शामिल कर सकते हो, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से यहाँ पर मैं बात करूँ तो सैम करन काफी अच्छा ऑप्शन है जिसके साथ में अपन यहाँ पर जाएंगे। और बॉलर्स में से जैसे मैंने बताया कि इंग्लैंड के बॉलर्स को मैं वेटेज दे रहा हूँ तो वो कौन कौन से हैं तो उनके ऊपर देख लो। एक तो राशिद है, इसके अलावा अर्चर है, देन अपने पास मार्क वुड है, जॉर्डन है और यहाँ पर सोल है, ठीक है। अब जैसे मैं बता रहा था ना सोल, तो यही है वो, ये एक ऐसा बॉलर है जिसको बहुत अंडर एस्टिमेट आप करोगे, लेकिन इसका जो सिलेक्शन रेशियो वो सिर्फ पांच परसेंट का है और ये यहाँ पर इसको एक से दो विकेट आराम से मिल सकते हैं, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि इंग्लैंड की टीम के विकेट गिरेंगे ही नहीं, डेफिनेटली विकेट गिरेंगे। तो फिर वो कौन सा बॉलर है यहाँ पर स्कॉटलैंड से जो उनका विकेट लेगा, तो मेरे को कहीं ना कहीं लग रहा है कि वो सोल है, ठीक है। तो सोल को यहाँ पर सीधा आप अपनी टीम के अंदर शामिल करोगे, काफी अच्छा यहाँ पर आपके लिए ऑप्शन है, ठीक है। देन यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट प्लेयर की कि जो मैं टीम बनाने वाला हूं वो किस हिसाब से बना रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पर अपन आगे चलते कुछ बेसिक बातें भी अपने को करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो अपन वेन्यू को समझेंगे, लेकिन वेन्यू को समझने पहले पहले मैं एक बेहतरीन ऐप के बारे में बात करना चाहूंगा जो मैं आपके लिए एक ऑफर लाया हूं आज का, जिसके अंदर एक नहीं बल्कि आप आज दो मेगा कॉन्टेस्ट खेल सकते हो सिर्फ एक रुपए में। कैसे खेलोगे, कहाँ खेलोगे, ये सब वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। उससे पहले यहाँ पर आप वेन्यू का थोड़ा सा आइडिया ले लो, ठीक है। वेन्यू का अगर मैं बताऊँ तो एक छोटी सी बात ये ध्यान रखना कि यहाँ पर स्पिनर को सेकंड इनिंग के अंदर थोड़ी सी हेल्प होगी, दिन का मैच है तो यहाँ पर ड्यू फैक्टर नहीं आएगा, ये थोड़ा सा ध्यान रखना। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रेशर को साठ परसेंट एडवांटेज है और स्पिनर को चालीस परसेंट का एडवांटेज है, ठीक है। एवरेज स्कोर की बात करूँ तो एक सौ इकसठ के आसपास के यहाँ पर बनता है, और जो हाईएस्ट चेसिंग स्कोर यहाँ पर है वो एक सौ बहत्तर का है, ठीक है। तो ये भी ऑल ओवर यहाँ पर आप लेके चलना है, ठीक है। इसी के अलावा यहाँ पर अगर बात करते हैं दोनों ही टीमों के आमने सामने की, तो देखो टी ट्वेंटी के इनके आमने सामने मैच नहीं हुए, लेकिन ओडीआई के ऑफिशियली मैच यहाँ पर हुए हैं, जिसके अंदर यहाँ पर जो चार मैच थे उसके अंदर तीन यहाँ पर इंग्लैंड ने जीता है और एक यहाँ पर स्कॉटलैंड ने जीता। आप देख पा रहे हो ना, एक जीता है। ऐसा नहीं है कि स्कॉटलैंड हर बार हारी हुई है। चार मैच के अंदर आप ये चीज एकदम क्लियर देख सकते हो कि एक मैच स्कॉटलैंड में भी जीता हुआ है। तो इसका मतलब मैं इसलिए क्लियर कर रहा हूं कि आप इंग्लैंड के हिसाब से टीम बना रहे हो, वेल एंड गुड है, वो लॉजिक एकदम सही है, लेकिन एक टीम एटलीस्ट स्कॉटलैंड को थोड़ा सा वेटेज देके जरूर बताना। आप वेटेज दे रहे हो इसका मतलब ये नहीं कि सारे स्कॉटलैंड के प्लेयर भर रहे हो, कुछ इस तरीके से कॉम्बिनेशन रख लेना उस एक टीम के अंदर छह पांच का जैसे बना सकते हो, छह इंग्लैंड के और पांच यहाँ पर स्कॉटलैंड के प्लेयर होंगे। फिर भी इंग्लैंड के ज्यादा ही होंगे क्योंकि इंग्लैंड के ज्यादातर प्लेयर काफी अच्छे फॉर्म के अंदर हैं, तो वो अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर देंगे, ठीक है। तो इस लॉजिक के साथ में आपको चलना है। अगर मैं दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म की बात करूं तो यहाँ पर रिसेंट फॉर्म कुछ इस तरीके से चलेगा यहाँ पर कि अगर स्कॉटलैंड के लास्ट के जो इनके पांच मैच हैं इनमें से इस, इन्होंने तीन मैच जीते और दो ये हारी हुई है। वहीं पर इंग्लैंड की बात करूं तो इंग्लैंड ने जो पांच मैच अपने खेले उसमें से रिसेंट मैच हारे हुए हैं, बाकी चार जीते और एक हारे हुए, ठीक है। मतलब जो रिसेंट वाला वो इन्होंने हारे थे, लेकिन इससे पहले वाले सारे इन्होंने विन किए हैं। और दोनों के जीतने की प्रोबेबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड के जीतने की जो चांस है यहाँ पर अस्सी परसेंट है और स्कॉटलैंड के जो है वो बीस परसेंट है, ठीक है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि एक तरफा मैच हो सकता है। तो ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनानी है, ग्रैंड लीग की टीम के अंदर अपने को इंग्लैंड के प्लेयर को ज्यादा सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये थोड़ी सी बात यहाँ पर आप समझना और ध्यान रखना। अब यहाँ पर मैं आपको अपनी टीम दिखाने वाला हूं, लेकिन उससे पहले मैं बात करना चाहूंगा एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म के बारे में, My11Circle, जहां पर आज मैंने जैसा आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि आप एक रुपए में दो मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। किस तरीके से, यहाँ पर बहुत सिंपल सा ऑफर है कि सबसे पहले आपको ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कमेंट्स में पिन कर रखा है, वहां पर आप ऐप को डाउनलोड कर देना। डाउनलोड करने के एक घंटे के अंदर जो मेगा कॉन्टेस्ट का प्राइस है वो सिर्फ एक रुपए का होगा, यानी कि आप दो रुपए में दो टीमें लगा पाओगे, ठीक है। और रैंक वन का जो यहाँ पर प्राइस है वो एक करोड़ रुपए है। और ये चीज भी ध्यान रखना कि ये कोई इंडिया का मैच नहीं, यानी कि नॉन इंडिया मैच है, और उसके अंदर भी यहाँ पर जो रैंक वन का प्राइस है वो एक करोड़ रुपए लिया गया है, ठीक है। तो डेफिनेटली इससे इतने जो अच्छे ऑफर है इसका आपको यहाँ पर बेनिफिट लेना चाहिए। और मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको My11Circle पे खेलना भी चाहिए, क्योंकि एक रुपए में खेलने का मौका मिल रहा है, इससे ज्यादा आपको और क्या ही चाहिए। इसके अलावा अपना पहला डिपॉजिट आप करोगे कहीं ना कहीं, तो पहला डिपॉजिट करो तो WIN20 coupon code use कर देना, जिससे आपको मिलेगा twenty percent real extra cash और साथ में आपको मिलने वाला है पंद्रह सौ रुपए का कैश बोनस, ठीक है। लेकिन एक चीज रुको, आपको वो ट्वेंटी परसेंट कैसे मिलेगा, दो सौ पे दो सौ चालीस, पांच सौ पे छह सौ, हजार पे बारह सौ, ठीक है। एग्जाम्पल है, कितना भी करो उसका बीस परसेंट मिल जाएगा। और जो मैं आपको बता रहा था ना, साथ में पंद्रह सौ का बोनस भी मिलेगा। तो मैंने तो अपनी टीम यहाँ पर बना ली है, जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ, आप भी अपनी टीम यहाँ पर जरूर याद से बना देना, ठीक है। अब यहाँ पर टीम बना ही रहे हैं तो एक बार प्लेयर्स को भी समझ लेते हैं कि जो अपन टीम के अंदर प्लेयर्स लेंगे वो किस तरीके से। तो एक बेसिक आइडिया आपको दे देता हूँ। यहाँ से मैं किस किस को लूंगा, देखो फिलिप सॉल्ट इंपॉर्टेंट है, जोस बटलर भी लेंगे, Will Jack को भी यहाँ पर अपन लेने वाले हैं, ठीक है। देन यहाँ से अपन और किसको, एक तो सैम करन को भी इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा आर्चर यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, अच्छे खासे विकेट इसको आराम से मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं बात करूं तो यहां से अगर आप नोटिस थोड़ा सा करो तो यहां पर मैं ओनली फॉर चार के साथ में जाना चाहूंगा। किस किस के साथ में, एक तो सोल, ठीक है, जैसा मैंने बताया ये काफी अच्छा है और बहुत अंडर रेटेड है, यानी कि पांच परसेंट के आसपास का इसका सिलेक्शन रेशियो है। ज्यादातर लोग क्रिस सोल को यहाँ पर टीम के अंदर वेटेज ही नहीं दे रहे, लेकिन यहाँ पर अपन वेटेज देंगे, ठीक है। इसके अलावा माइकल जोन्स को अगर आप चाहो तो कुछ टीमों में यहाँ पर डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। ऋषि बेरिंगटन भी एक अच्छा ऑप्शन है जिसके साथ में आप यहाँ पर जाना प्रीफर कर सकते हो, ठीक है। ये हमारे तीन हो जाएंगे। इसके अलावा जो हमारा चौथा प्लेयर होगा वो यहाँ पर होगा ब्रेंडन मैकमुलेन, ठीक है। तो यहाँ पर सारे के सारे चार प्लेयर हो चुके हैं और यहाँ से भी हो जाएंगे, लेकिन अभी तक मैंने आपको मेरी फाइनल टीम नहीं दिखाई है। एक बार के लिए देखते हैं कि कौन कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको अपन टीम में ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप इंग्लैंड टीम के फर्स्ट प्लेइंग इलेवन यहाँ पर देख सकते हो। हर प्लेयर को एकदम डिटेल्स में समझेंगे, तो आगे चलते हैं और प्लेयर पर डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहले कौन है अपने पास, फिलिप सॉल्ट है। यहाँ पर ध्यान से नोटिस करो कि इसके रिसेंट फॉर्म अगर देखोगे तो 45 रन, 13 रन, 38 रन, 119 और 109, यानी आप देख सकते हो काफी तगड़ी यहाँ पर चल रही है। इसका एवरेज भी काफी अच्छा है। टी ट्वेंटी का चौंतीस का एवरेज और एट वेन्यू का देखोगे तो 25 का एवरेज है, जो कि काफी यहाँ पर ज्यादा है। सिलेक्शन रेशियो भी 91% का है, आराम से अच्छे खासे रन बना देगा। तो इसको तो यहाँ पर आप टीम में अंदर शामिल करोगे, यानी कि एक फिक्स प्लेयर है, यानी कि एक प्लेयर तो इसको आप मान के चलो कि इसको अपनी सारी टीमों में हमको लेके चलना है, ठीक है। अगले प्लेयर की यहाँ पर बात करें जोस बटलर, जिसमें मुझे बात करने की ज्यादा जरूरत ही नहीं है, लगभग आप सभी जानते हो कि इसको तो स्किप करने का कोई बात तो बैठता ही नहीं है। रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो थर्टी नाइन, एटी फोर और टी ट्वेंटी का एवरेज भी देखो तो चालीस का है। वेन्यू का एक ही मैच है जो थर्टी नाइन का यहाँ पर रन है, ठीक है। तो एवरेज भी थर्टी नाइन हो जाएगा, तो चालीस का एवरेज भी बहुत ज्यादा होता है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे 97% का इसका सिलेक्शन रेशियो चल रहा है, जो कि काफी यहाँ पर ज्यादा है। तो डेफिनेटली ये प्लेयर एक कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी बहुत बेहतरीन ऑप्शन है। और जो यहाँ पर अपन प्लेयर पिक कर रहे हैं उसमें से ये दूसरा फिक्स प्लेयर हो गया, ठीक है। यानी जो हम ग्यारह प्लेयर सेलेक्ट करेंगे उसमें से दो प्लेयर यहाँ पर हम शामिल कर चुके हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आगे बात करते हैं अगले प्लेयर की, तो यहाँ पर बात करेंगे Will Jack. अब Will Jack की यहाँ पर मैं बात करूँ तो इसकी परफॉर्मेंस भी बहुत तगड़ी चल रही है और इसको भी मैं टीम में शामिल करूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं रिकमेंडेशन नहीं दूंगा। रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है, बीस, सैंतीस, सात, चौबीस और एक। लेकिन Will Jack को अपनी टीम में आप कैसे लोगे, सिर्फ टीम में शामिल करोगे, इसको कैप्टन वाइस कैप्टन आप नहीं बनाओगे।
टी ट्वेंटी के देखोगे तो अठारह का एवरेज है, वेन्यू पे देखो सत्रह का एवरेज है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो कि जैसे दो टीमें बना रहे हो या फिर आप चार टीमें बना रहे हो तो एक से दो टीमों के अंदर इसको वेटेज दे सकते हो, इससे ज्यादा टीमों में वेटेज नहीं देना है, आधी टीमों में वेटेज दे दो, कुछ में रखो कुछ में मत रखो। इसमें लिख तो चलो खेलना ही नहीं, हमें ग्रैंड लीग के हिसाब से ही यहाँ पर टीम को बनाना है, ठीक है। Will Jack भी अच्छा कर सकता है, ठीक है, ऐसी बात नहीं कि अब इसको मतलब अंडर एस्टिमेट मत कर देना। देन यहाँ पर मैं बात करूँ बेरिस्टो की, तो देखो जॉनी बेरिस्टो इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा इस वाले मैच के लिए। मैंने इसको बताया बताया ना आपको कि जैसे ये ओडीआई की सीरीज नहीं है, टी ट्वेंटी सीरीज है, तो प्लेयर्स को इतना मौका नहीं मिलेगा खेलने का। तो उस केस के अंदर फिर यार जैसे वो दोनों इतना अच्छे चल सकते हैं, जैसे जोस बटलर बहुत अच्छे जम सकता है और उसको कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हैं, तो फिर इन प्लेयर को इतना वेटेज देने का कोई यहाँ पर सेंस होगा नहीं। पॉइंट्स नो डाउट अच्छी खासी अट्ठाईस, इक्कीस, तिहत्तर, बारह, छियासी, ठीक है। टी ट्वेंटी का एवरेज भी यहाँ पर चौंतीस के आसपास का है, लेकिन मौका नहीं मिलेगा तो फिर टीम में शामिल करने का कोई सेंस है नहीं, तो यहाँ पर नहीं करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर मैं हैरी ब्रुक के यहाँ पर बात करूँ तो यार इसको मैं इतना रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर यहाँ पर इसके पॉइंट्स देखोगे तो देखो सत्रह, एक, सात, छह और उनतीस, बहुत कम यहाँ पर इसके पॉइंट चल रही है, तो यार ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप सीधा इग्नोर कर सकते हो। टी ट्वेंटी के यहाँ पर एवरेज देखो छब्बीस का है और ट्वेंटी का देखो तो पाँच पॉइंट पाँच का, बहुत कम है प्लेयर। हैरी ब्रुक को सीधा यहाँ पर आप स्किप करो, ठीक है। अगले प्लेयर की बात करूँ मोइन अली। अब मोइन अली की बात करूँ तो इसकी पॉइंट्स भी इतनी अच्छी खासी नहीं है। यहाँ पर देखोगे तो एक विकेट, यहाँ देखो चार रन के साथ में दो विकेट, यहाँ तेईस रन के साथ में जीरो विकेट और यहाँ जीरो रन के साथ में एक विकेट, ठीक है। तो बहुत खराब है, बाईस रन और यहाँ पर सैंतालीस विकेट चौहत्तर मैच के अंदर। एट वेन्यू पे पांच मैच के अंदर देखोगे तो इक्कीस रन और पांच विकेट, ठीक है। तो इतना कुछ खास नहीं है, प्लेयर को सीधा अपन यहाँ पर इग्नोर करने वाले हैं, ठीक है। ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। आगे यहाँ पर मैं सैम करन की बात करूँ तो सैम करन इंपॉर्टेंट है, मतलब इतने सारे स्किप कर रहे हैं तो इसको तो टीम में लेना ही पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा सा संभल के खेलता है डेफिनेटली। बारह रन के साथ में एक विकेट है और यहाँ जीरो रन के साथ में यहाँ पर दो विकेट है, ठीक है। तो मतलब ठीक ठाक के पॉइंट्स, मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन तो इसको नहीं बनाएंगे, पर इसको टीम के अंदर जरूर शामिल करेंगे, ठीक है। फैंटेसी के पॉइंट के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, अब पचास साठ पॉइंट इसके आराम से बन सकते हैं, तो इसको टीम में आप जरूर शामिल कर देना। एवरेज यहाँ पर थोड़ा सा कम है, लेकिन विकेट थोड़े से अच्छे खासे टी ट्वेंटी के छियालीस मैच के अंदर बावन विकेट है, तो ऑन एवरेज एक विकेट आराम से बन जाता है। आगे यहाँ पर बात करते हैं अगले प्लेयर की, जो कि है हमारा यहाँ पर क्रिस जॉर्डन, ठीक है। अगर इसके यहाँ पर बात करूँ तो इसको मैं टीम के अंदर शामिल करने वाला हूँ, क्योंकि इसको एक से दो विकेट यहाँ पर मिल सकते हैं, इससे ज्यादा विकेट तो नहीं मिलेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं स्कॉटलैंड की टीम मेरे को लग रहा है कि दस के दस विकेट उसके गिर जाएंगे, मतलब सारे विकेट गिर जाएंगे। तो अगर सारे विकेट यहाँ पर गिरते हैं तो अगर मान लो कि ऑल आउट हो जाती है टीम, तो यानी कि इंग्लैंड के ज्यादातर बॉलर को काफी अच्छा मौका यहाँ पर मिलने वाला है। तो उसके इसके हिसाब से मैं बॉलर्स के साथ में जाना ज्यादा फेवर प्रीफर करूंगा, ठीक है। तो आप समझ चुके हो कि मैं मैंने आपको एकदम क्लियर बताया कि मैं इंग्लैंड के बॉलर्स पे थोड़ा सा ज्यादा वेटेज दूंगा। तो क्रिस जॉर्डन को भी मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि एक से दो विकेट आराम से मिल जाएंगे, तो इसको भी अपन टीम में शामिल करेंगे, ठीक है। बाकी इसके टी ट्वेंटी के तिरासी मैच के अंदर देखोगे तो एक सौ चार विकेट है, और एट वेन्यू पे देखोगे तो यहाँ पर इको भी बहुत ज्यादा है, चार मैच के अंदर दस का इको और साथ में एक विकेट है। पर मेन सिनेरियो ये है कि इसको एक से दो विकेट मिल सकता है, क्योंकि सामने वाली टीम ऑल आउट भी यहाँ पर हो सकती है। इनके अगर जीतने के चांस अगर देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एट्टी परसेंट है।
जोफ्रा आर्चर की यहाँ पे मैं बात करूँ तो यार इसको मैं रिकमेंड करूंगा कि इसको भी टीम में शामिल कर दो, इसको भी एक से दो विकेट आराम से मिल जाएंगे। लास्ट के दो मैच में इसने एक विकेट और दो विकेट ले रखे हैं और यहाँ पर सत्रह मैच का अगर इसका नोटिस करो तो सात का इको जो काफी कम है। इसके अलावा सत्रह मैच के अंदर इसने तेईस विकेट भी ले रखे हैं, तो यहाँ पर इसको भी टीम में शामिल करने वाले हैं। इंग्लैंड के मतलब मोस्टली सारे बॉलर्स के साथ में अपन जाएंगे और हो सकता है ग्रैंड लीग के अंदर बॉलर्स को रोटेट भी करे, ठीक है। आदिल राशिद की यहाँ पे बात करूँ तो इसको भी काफी अच्छा यहाँ खास से विकेट मिलेंगे। मैंने आपको बताया था कि सेकंड इनिंग के अंदर मतलब अगर मान लो कि इंग्लैंड की टीम बॉलिंग कर रही है तो फिर ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हो जाता है। सेकंड इनिंग के हिसाब से आप इसको वेटेज दे सकते हो। रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, यानी कि अच्छे खासे चल रहे हैं। नाइनटी मैच के अंदर नोटिस करो तो एक सौ नौ विकेट है जो कि काफी सही है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे तो पिचहत्तर परसेंट का यहाँ पर सिलेक्शन रेशियो चल रहा है। डेफिनेटली इसको साथ में आप जा सकते हो, लेकिन सिर्फ सेकंड इनिंग के अंदर। इसके बाद यहाँ पर मार्क वुड की यहाँ पर बात करूँ तो इसको रिकमेंडेशन दूंगा कि इसको भी टीम में शामिल कर दो। फर्स्ट सेकंड दोनों इनिंग के अंदर ये इंपॉर्टेंट है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, ठीक है। अच्छी खासी यहाँ पर पॉइंट चल रही है। और टी ट्वेंटी के अट्ठाईस मैच के अंदर सैंतालीस विकेट, यानी कि दो का एवरेज यहाँ पर चल रहा है जो बहुत अच्छा है, ठीक है। तो ऐसे प्लेयर को ड्रॉप करने का सेंस है ही नहीं। देन यहाँ पर बात करते हैं स्कॉटलैंड टीम की, तो स्कॉटलैंड टीम का पॉसिबल प्लेयर यहाँ पर देख सकते हो। अब हर प्लेयर को डिटेल्स में समझते हैं कि किसको यहाँ पर लेना और किसको अपने नहीं लेना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर मैं रिची बेरिंगटन की यहाँ पर बात करूँ तो यार इस प्लेयर के बारे में यही कहना चाहूंगा कि यार ये वाला प्लेयर फिर भी अच्छा है। मतलब ये मान के चलो कि मैं सिर्फ यहाँ पर अगर मुझे वेटेज देना है तो अगर मैं चार किसी प्लेयर को वेटेज दूंगा उसमें से ये भी होगा, लेकिन प्लेयर को रोटेट करना है, क्योंकि मैंने अभी बताया कि इंग्लैंड के अगर मैं दस प्लेयर ले रहा हूँ तो यहाँ पर ओनली फॉर मैं जैसे दस एक ही कॉम्बिनेशन में तो मैं इसमें एक ही ले पाऊंगा ना, मतलब स्कॉटलैंड से, तो वो कौन होगा, वो सोल हो जाएगा, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर दस दो के कॉम्बिनेशन में चलूंगा, फिर यहाँ पर दो मुझे चाहिए, एक तो सोल हो जाएगा, इसके साथ में एक कोई और होगा जो यहाँ पर कोई बैट्समैन में से होगा, ठीक है, जॉर्ज वगैरह कोई भी हो सकता है। फिर सॉरी दस नहीं होगा, ये ये यहाँ पर नौ हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद मैं आठ दो का कॉम्बिनेशन बनाऊंगा, ठीक है। ये हमारे तीन सबसे सॉरी आठ तीन का कॉम्बिनेशन बनाऊंगा, ये तीन सबसे बेहतरीन कॉम्बिनेशन हो जाएंगे। लेकिन इसके साथ में एक टीम और बनेगी अपनी जिसके अंदर अपन स्कॉटलैंड को थोड़ा सा वेटेज देंगे, क्योंकि ओडीआई सीरीज के अंदर अपन ये चीज देखी थी कि जब चार मैच हुए थे उसमें से तीन इंग्लैंड ने जीते थे और एक यहाँ पर स्कॉटलैंड ने जीता था, तो कहीं ना कहीं वो एक मैच भी वही टीम जीती हुई है। तो अगर वो एक मैच ये, ये वाला जीत जाते हैं तो डेफिनेटली इनको बेनिफिट यहाँ पर है। तो मैं आपको सीधा रिकमेंड करूंगा कि फिर आप यहाँ पर छह पांच का कॉम्बिनेशन बनाओगे। तो मैं आपको आइडिया दे रहा हूं कि कौन कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर आप जब भी टीम बनाओ तो प्लेयर को रोटेट कर लेना, ठीक है। और जिसको मैं बोल रहा हूँ कि टीम में मत रखो उसको रखना भी मत, ठीक है। अगर रिची की यहाँ पर बात करूँ तो टी ट्वेंटी के पैंतालीस मैच के अंदर यहाँ पर नोटिस करना उनतीस का एवरेज है, एक सौ चालीस का एक्स्ट्रा रेट है, यानी कि बहुत अच्छी यहाँ पर है। अभी इसका रिसेंट फॉर्म बहुत गंदा है, तेरह रन, जीरो रन, उनचालीस रन, एक रन, सात रन, ठीक है। और कहीं ना कहीं इसका विकेट जल्दी यहाँ पर गिर सकता है, ये चीज भी ध्यान रखना। तो ज्यादा टीमों में यहाँ पर शामिल नहीं करोगे, जो मैंने आपको कॉम्बिनेशन बनाया है बताया है सिर्फ आपको वही लेना है, ठीक है।
मुनसे की यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जॉर्ज मुनसे जो है, देखो इसको लोगे या नहीं लोगे, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको भी यहाँ पर आप वेटेज दे सकते हो। ग्रैंड लीग के अंदर जैसे तीन से चार टीम बनाओ तो यहाँ पर रोटेट करने के लिए काफी अच्छा ऑप्शन है। अगर रिसेंट फॉर्म देखोगे तो बारह, बहत्तर, इक्कीस, छब्बीस, पिचहत्तर। एक चीज यहाँ पर नोटिस करना कि इसने बहत्तर रन की पारी भी खेली और साथ में इसने पिचहत्तर रन की पारी भी खेल रखी है, ठीक है। टी ट्वेंटी के 45 मैच के अंदर देखोगे तो 1509 रन है, बहुत ज्यादा है, और साथ में 35 का एवरेज है। और इस भी यहाँ पर कितनी चल रही है, 143 के यहाँ पर चल रही है, ठीक है। देखा जाए तो ऑल ओवर इसकी पॉइंट्स काफी अच्छी है। तो जो अपने को बैट्समैन लेना था, मैंने आपको बताया था जॉर्ज का वेटेज दे सकते हो, तो देख लो इसकी पॉइंट्स बहुत अच्छी चल रही है। तो सोल अगर आप यहाँ पर जैसे जैसे अब मैं ये बता रहा हूँ कि जैसे नौ दो का जो कॉम्बिनेशन है जिसमें नौ इंग्लैंड के हैं और दो यहाँ पर अपने स्कॉटलैंड के हैं, तो उसमें से एक सोल हो जाएगा और एक जॉर्ज हो जाएगा, ठीक है। तो वो कॉम्बिनेशन भी यहाँ पर आप डेफिनेटली ग्रैंड लीग के लिए ट्राई कर सकते हो। अगले प्लेयर की यहाँ पे बात करें जोन्स की, यार ये माइकल जोन्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको यहाँ पर इग्नोर कर सकते हो। मैं टोटल रिकमेंड यहाँ पर नहीं करूंगा। इसने यहाँ पर छियासी रन की पारी जरूर खेल रखी है, लेकिन किसी किसी मैच में हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो मैच है ना वो इंग्लैंड के सामने हो रहा है, तो फिर इतना इंपॉर्टेंट ये नहीं रहने वाला है, सीधा यहाँ पर आप इग्नोर कर सकते हो। तेईस रन की पारी, एक रन की पारी है, चार रन की पारी है, छियासी रन की पारी है, बीस रन की पारी है। और तेईस मैच के अंदर देखोगे तो बाईस का एवरेज है, ठीक ठाक है, लेकिन इंग्लैंड के सामने मैच है तो मुझे नहीं लगता ये प्लेयर इतना अच्छा कर पाएगा, तो इसको अपन सीधा इग्नोर ही करने वाले हैं, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट होगा वो मैं बता दूंगा और जो इंपॉर्टेंट नहीं होगा मैं उसके बारे में बता दूंगा कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। मैथ्यू क्रॉस के यहाँ पे बात करूँ तो ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है डेफिनेटली। इसने यहाँ पर पैंतीस सॉरी पैंतीस रन और साथ में उनपचास रन और पैंतीस रन की इसने पारी खेल रखी है, तो काफी अच्छी इसने परफॉर्मेंस दे रखी है। पर इस वाले मैच के अंदर इंग्लैंड के सामने मैच है तो ये इंपॉर्टेंट नहीं, इसका विकेट जल्दी यहाँ पर आराम से गिर सकता है, ठीक है। बैलेंस मैच के अंदर यहाँ पर देखोगे तो बाईस का एवरेज है, लेकिन एक सौ पांच की स्ट्राइक रेट है जो बहुत कम है। अगर ये एक सौ पैंतीस के आसपास की होती तो फिर भी मैं आपको रिकमेंड कर सकता था कि हाँ भाई टीम में ले लो, बाकी अभी तो मैं बताऊं तो मत लो, ठीक है, टीम के अंदर। आगे चलते हैं नेक्स्ट प्लेयर की बात करते हैं, क्रिस ग्रेव्स, ठीक है। ये प्लेयर अभी इंपॉर्टेंट है कि नहीं है, ये नहीं है, ठीक है, सीधा बताऊं नहीं है। क्यों रीजन है यहाँ पर देख सकते हो, नौ रन के साथ में एक विकेट, पांच रन के साथ में दो विकेट, दो रन के साथ में जीरो विकेट, दो रन के साथ में एक विकेट, जीरो रन के साथ में एक विकेट। तो फैंटेसी के पॉइंट के हिसाब से ये प्लेयर इंपॉर्टेंट नहीं है और इंग्लैंड के सामने मुझे नहीं लगता ये टिक पाएगा, तो डेफिनेटली इसको भी अपन इग्नोर करने वाले हैं, ठीक है। अगले प्लेयर की बात करें यहाँ पर ब्रेंडन मैकमुलेन, ठीक है। तो यार ये जो प्लेयर है ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको भी सीधा स्किप कर लो, टीम में शामिल यहाँ पर मत करो। ध्यान से अगर नोटिस करोगे तो लास्ट मैच में नौ, इससे पहले एक, इससे पहले एक, इससे पहले अड़सठ, ठीक ठाक है, इससे पहले दस, लेकिन इंग्लैंड के सामने मैच है, प्लेयर ज्यादा टिक नहीं पाएगा, सीधा यहाँ पर स्किप होगा, ठीक है। और अगले प्लेयर की यहाँ पर बात करते हैं जो कि है यहाँ पर माइकल। अब देखो माइकल जो है यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा है। अच्छा क्यों है? क्योंकि मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं ये वो प्लेयर जो टिक सकता है। रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो चौंतीस रन है, इस साथ में जीरो विकेट, इससे पहले नौ रन के साथ में एक विकेट, इससे पहले तीन रन के साथ में एक विकेट। अगर प्लेयर को रोटेट करना है तो इसको दे देना। देखो इससे पहले जो प्लेयर था उसका अगर अपन देखें तो नौ मैच का यहाँ पर टी ट्वेंटी का था, लेकिन इसका जो एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर बयालीस मैच का, यानी कि काफी अच्छे मैच इसने खेल रखे हैं। सोलह का एवरेज है, थोड़ा सा कम है, कैप्टन वाइस कैप्टन तो घंटा बिल्कुल भी नहीं बनाने वाले, लेकिन अट्ठाईस विकेट भी है, यानी कि प्लेयर को टीम में शामिल रखा जा सकता है, ठीक है। कहीं ना कहीं अगर आपको रखना हो तो जैसे अगर आप तीन से चार टीमें बना रहे हो तो किसी एक टीम में इसको चाहो तो शामिल आप कर सकते हो, ठीक है। रोटेट करने के हिसाब से कि किसी अदर टीम में किसी अदर को आपको ट्राई करना हो तो इसको आप कर सकते हो।
इसके बाद यहाँ पर मैं ब्रेडविल की बात करूँ तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप सीधा यहाँ पर इग्नोर करोगे। विकेट वगैरह एक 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 दो दिख रहे हैं, लेकिन इंग्लैंड के विकेट इतना जल्दी गिरेंगे नहीं। मैंने आपसे बताया था कि बॉलर्स पर अपन इतना वेटेज देंगे नहीं, तो ये प्लेयर भी अपन सीधा इग्नोर ही करने वाले हैं, ठीक है। अगले प्लेयर की यहाँ पर मैं बात करें मार्क वोट की, तो यार ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, स्पिनर को इतना कुछ खास सेकंड इनिंग के अंदर एडवांटेज मिलेगा, तो सेकंड इनिंग के अंदर चाहो तो इसको थोड़ा सा वेटेज दे सकते हो अगर स्कॉटलैंड सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग करती है तो। बाकी यहाँ पर तो मैं टोटल रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, सीधा यहाँ पर आप इग्नोर इसको कर देना, ठीक है। अगले प्लेयर की यहाँ पर बात करते हैं जो कि है हमारा यहाँ पर शोल, ठीक है। अब जो शोल है ये ग्रैंड लीग के हिसाब से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, तो क्रिस शोल को आप थोड़ा सा यहाँ पर वेटेज दे सकते हो। रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, पांच परसेंट का सिलेक्शन रेशियो है और मेरे हिसाब से इसको विकेट यहाँ पर मिल सकते हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे तो दस मैच के अंदर तेरह विकेट और इको है यहाँ पर दस का, यानी कि बहुत ज्यादा ये रन देता है। लेकिन वो ये कि रन के चक्कर में बैट्समैन कोई गलती कर सकता है और उस चक्कर में इसको विकेट यहाँ पर अच्छे खासे मिल सकते हैं, ठीक है। अच्छे खासे से मेरा मतलब है कि एक से लगाकर तीन विकेट आप मान के चलो, अगर कहीं ना कहीं स्कॉटलैंड जीतती है तो इसका बहुत बड़ा उसके पीछे हाथ होगा, तो इसलिए अपन एक दो टीमों के अंदर इसको डेफिनेटली ट्राई यहाँ पर करेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं और अगले प्लेयर की यहाँ पर बात करते हैं, तो यहाँ पर है साइफन, ठीक है, शरीफ, ठीक है, तो सॉरी सफियान शरीफ, ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो यार ये जो प्लेयर है इतना रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, इसको यहाँ पर आप सीधा इग्नोर कर सकते हो। रिसेंट फॉर्म लास्ट के चार मैच के अंदर zero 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 wicket है, इससे पहले वाले में देखोगे तो फिर भी दो विकेट है, ठीक है। तो इतना कुछ खास पॉइंट्स है नहीं। इको फिर भी ठीक है आठ का, सैंतीस मैच के अंदर टी ट्वेंटी के देखो तो थर्टी नाइन विकेट है, पर इंग्लैंड के सामने मैच है और जोस बटलर वगैरह बहुत अच्छे फॉर्म के अंदर है, तो फिर प्लेयर इतने चल नहीं मतलब चल ही नहीं पाएंगे तो लेके क्या करेंगे, ठीक है। तो ये वाले प्लेयर भी सीधा यहाँ पर आप इग्नोर करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सबसे बेहतरीन ऑप्शन यहाँ पर कौन से रहने वाले हैं? देखो स्कॉटलैंड से तो एक भी प्लेयर मुझे कोई कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बढ़िया दिख नहीं रहा है, लेकिन अपन इंग्लैंड की टीम से अच्छे ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं। तो कौन कौन है? एक तो देखो बहुत सबसे पहले तो बहुत ज्यादा रिस्क बताता हूँ, ठीक है। एक तो राशिद और एक जॉर्डन, इन दोनों के साथ में आप जाना प्रेफर कर सकते हो, बहुत अच्छे यहाँ पर ये इनके पॉइंट्स यहाँ पर रहने वाली है। कैप्टन पे देखोगे तो कैप्टनसी का दो परसेंट है, वाइस कैप्टनसी का पांच परसेंट है राशिद का, और जॉर्डन का देखोगे तो कैप्टनसी का एक, वाइस कैप्टनसी का दो। ज्यादा लोग इसको वेटेज नहीं दे रहे हैं, लेकिन आप इनको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। थोड़ा सेफ साइड डालते हैं, इतना रिस्क नहीं लेना हो तो क्या ऑप्शन है, जोस बटलर, फिलिप सॉल्ट और सैम करन। ये आप सभी को पता होगा कि हाँ भाई ये तो सबसे बेहतरीन ऑप्शन यहाँ पर है। तो ग्रैंड लीग की जिसे आप टीमें बना रहे हो चार से पांच, तो इनको ट्राई करो, उनके साथ में आप इनको भी जरूर ट्राई करके देखना, ठीक है। तो डेफिनेटली आपको अच्छी यहाँ पर जो पॉइंट्स होंगे वो आपके काफी मतलब इंप्रूव होंगे। और जोस बटलर का कैप्टनसी का देखो तो पचास परसेंट, वाइस कैप्टनसी का तेरह परसेंट, फिलिप सोल्ट का देखोगे तो कैप्टनसी का सत्रह, वाइस कैप्टनसी का इक्कीस, और सैम करन का देखोगे तो कैप्टनसी का ग्यारह, वाइस कैप्टनसी का सत्रह परसेंट। लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि जोस बटलर को कैप्टन बना रहे हैं और उसके साथ में फिलिप सॉल्ट को कैप्टन बना रहे हैं, और जो दूसरे टाइप के लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, जोस बटलर को कैप्टन बना रहे हैं उसके साथ में सैम करन को वो वाइस कैप्टन बना रहे हैं। तो कॉम्बिनेशन वही है, ज्यादा कुछ यहाँ पर फर्क है नहीं, लेकिन आप इसके साथ में डेफिनेटली ये कॉम्बिनेशन भी यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं आपको मेरी फाइनल टीम दिखा देता हूँ कि यहाँ पर मैं ग्रैंड लीग की टीम अगर बनाऊंगा तो वो यहाँ पर टीम कैसी होगी। लेकिन उससे पहले मैं बात करना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक My11Circle को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर देना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कमेंट्स में पिन कर रखा है, वहां से डाउनलोड कर देना, क्योंकि यहाँ पर आप आज दो मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो सिर्फ एक रुपए में, ठीक है। तो एक बहुत बढ़िया ऑफर है ये।
ट्राई यहाँ पर किया जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर टीम को नोटिस करते हैं तो टीम को थोड़ा सा ध्यान से देखना कि टीम में मैंने किस किस को ले रखा है। यहाँ पर देखोगे तो जोस बटलर है, फिलिप सॉल्ट है, तो जोस बटलर को यहाँ पर मैंने एज ए कैप्टन भी बना रखा है, ठीक है। इसके अलावा बैट्समैन से दो सबसे बेहतरीन है, थोड़ा सा रिस्क लेना चाहूंगा मैं। तो अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पर स्कॉटलैंड के दोनों के दोनों बैट्समैन ले रखे, कौन कौन है यहाँ पर आप देखोगे तो जॉर्ज मुनसे है, इसके अलावा देखोगे तो रिची बेरिंगटन है, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों बहुत बेहतरीन ऑप्शन है, इसलिए मैंने इनको ले रखा है। Then allrounder से देखोगे तो Will Jacks है, इसके अलावा सैम करन है और माइकल है, ठीक है। बॉलर से देखोगे तो चार बॉलर है, जो कि यहाँ पे मैं इंग्लैंड के चारों बॉलर्स लूंगा। कौन कौन है, Jofra Archer, Mark Wood, Adil Rashid और इसके अलावा क्रिस जॉर्डन, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारे पास बेहतरीन यहाँ पर टीम बन जाएगी। इस टीम में क्या बदलाव करना चाहोगे कमेंट करके बताना। बाकी आप कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाओगे ये भी कमेंट करना। यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। इस टीम में कुछ भी बदलाव हुआ ग्रैंड लीग के अंदर तो डेफिनेटली उसकी अपडेट आपको कहाँ मिलेगी, Telegram पर मिल जाएगी। और हाँ, इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है, जिम्मेदारी से खेलें।